सब्सक्राइब बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ मेरे नए वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं पूजा मेहता और मेरे YouTube channel studynatic में आप सभी स्टूडेंट्स का welcome है। बच्चों, क्लास 11th की अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं, जिसमें हम bill of exchange वाला चैप्टर कवर कर रहे हैं। इसके यहाँ पर हम practical problems कर रहे हैं। किस बुक के? Ts Grewal की बुक के। आज जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं वो है क्वेश्चन नंबर 4। ठीक है, अभी तक मैं इसके 3 क्वेश्चंस बता चुकी हूँ। आज जो क्वेश्चन कराऊंगी वो डिस्काउंटेड ऑफ बैंक, मतलब यदि हम हमारे बिल को बैंक से जाके डिस्काउंटेड करा लेते हैं तो ऐसी स्थिति में हम क्या जनरल एंट्रीज करेंगे, आज यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। किसी भी तरह का कोई भी डाउट होता है तो मुझसे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो आज स्टार्ट करने वाले हैं हम क्वेश्चन नंबर 4। स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 4 को सबसे पहले आप देख लीजिए क्या है question. Vinod sold goods to Darbara Singh for 1000 on 1st January 2021. He draw on the letter a bill for the amount payable 3 months after date. He discounted the bill with his bank for a 990 on 4th January 2021. On maturity, the bill is duly met. Make a general entries. देखिए बच्चों, क्या हुआ कि एक तारीख को 1 जनवरी को किसने, विनोद ने दरबारा सिंह को सामान भेज दिया, ठीक है, और उसने एक बिल उधार भेजा, मतलब उधार भेज दिया और एक bill of exchange prepare किया, किसके लिए, दरबारा सिंह के लिए। उसने उस पर साइन करके उसको वापस दे भी दिया, ठीक है। अब क्या हुआ कि जो सेलर था, कौन सेलर, विनोद, उसको पैसों की जरूरत पड़ गई तो वो कहाँ चला गया, बैंक चला गया। बैंक से पैसा लेने। अब बैंक भी इतना अच्छा तो है नहीं कि जो 1000 रुपये उसको जो लेने थे किससे, बायर से, तो वो उसको सेलर को दे दे, तो वो क्या करेगा, अपने कुछ चार्जेस काट लेता है, उसे क्या बोलते हैं, डिस्काउंटिंग चार्जेस। उसको काटने के बाद वो किसको, सेलर को पैसा दे देता है। तो उस स्थिति में हम क्या जनरल एंट्रीज करते हैं, ड्रॉअर और ड्रॉई दोनों के लिए, वो देखेंगे। सबसे पहले तो ये ए को हटा देते हैं, ए की जगह क्या आएगा, विनोद। विनोद कौन है, ड्रॉअर, और बी की जगह कौन आएगा, दरबारा सिंह, दरबारा सिंह, ठीक है। ड्रॉअर कौन है, विनोद है, और ड्रॉई कौन है, दरबारा सिंह। जब भी हम कोई सामान खरीदते हैं, ठीक है, उधार में जब हम कोई सामान खरीदते हैं तो क्या एंट्री करता है ड्रॉअर, किससे खरीदा सामान, ड्रॉई से खरीदा। ड्रॉई कौन है, दरबारा सिंह। तो यहाँ पे क्या करेंगे, Darbara Singh account debit to sales. ये तो नॉर्मल जनरल एंट्री है। कौन सी डेट है, 1 जनवरी 2021। कितने का सामान खरीदा, 1000 का। और क्या लिखेंगे, बीइंग मटेरियल sold to Darbara Singh. Okay, यहां पर आपने लिख दिया। अब ड्रॉई भी तो एंट्री खरीद करेगा क्योंकि उसने सामान खरीदा है, तो वो क्या एंट्री करेगा? Purchase account debit to Vinod. कौन सी डेट पे खरीदा है? फर्स्ट जनवरी को। कितने का? एक हजार का। अब ये क्या लिखेगा? Material purchased from Vinod. Clear हुई ये फर्स्ट वाली एंट्री? जब हमने सामान खरीदा है, किसने? ड्रॉई ने, तो वो खरीदने की एंट्री करेगा। जो ड्रॉअर है उसने बेचा है तो वो बेचने की एंट्री करेगा। अब क्या एंट्री होगी? बिल की, क्योंकि बिल प्रिपेयर हुआ है, सारा काम उधारी में हुआ है, तो बिल जो प्रिपेयर हुआ है इसने किसको दिया? ड्रॉई को दिया। ड्रॉई ने साइन करके किसको दे दिया वापस? ड्रॉअर को दे दिया। तो ड्रॉअर के पास क्या हो गया? बिल रिसीव्ड हो गया। तो बिल रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, और किससे मिला? दरबारा सिंह से। इसको हम क्रेडिट कर देंगे और लिख देंगे being bill accepted from Darbara Singh. और क्या डेट आएगी बच्चों? फर्स्ट जनवरी। ये दो एंट्रीज तो सेम ही होनी है। और इसको क्या हुआ? इसका बिल्स पेबल हो गया, तो इसकी एंट्री क्या होगी? Vinod account debit to bills payable account. क्या है? फर्स्ट जनवरी एक हजार। बिल एक्सेप्टेड। ठीक है, ये जो एंट्रीज हैं ये तो नॉर्मल एंट्रीज हैं जो हम अभी तक करी है, हमने पहले दो क्वेश्चंस में भी करी थी। ये कोई भी सामान जब हम बेचते हैं क्रेडिट पे तब ये एंट्री होती है, और उसके बाद जब बिल ड्रॉ होता है और एक्सेप्ट हो जाता है तब ये एंट्री होती है। अब क्या हुआ, फर्स्ट जनवरी को एंट्री हुई, ट्रांजेक्शन हुआ, मतलब फर्स्ट जनवरी को ट्रांजेक्शन हुआ, और फर्स्ट जनवरी को ट्रांजेक्शन होने के बाद ज़रूरत पड़ गई सेलर को पैसे की चार जनवरी को। उसने किया कितने टाइम के लिए था? थ्री मंथ के लिए। देखिए क्वेश्चन में थ्री मंथ के लिए किया था ना। अब लेकिन उसको फोर जनवरी को ही पैसों की ज़रूरत पड़ गई, तो वो कहाँ चला गया? बैंक चला गया। और बैंक जाके उसने बोला कि मुझे भैया पैसों की ज़रूरत है और पर मेरे पास ये बिल है, मेरे पास तीन महीने बाद पैसे आएंगे, आप मुझे अभी पैसे दे दीजिए। बैंक ने अपने चार्जेस काट के उसे पैसे दे दिए। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे बच्चों, फोर्थ जनवरी की ड्रॉअर की बुक में एंट्री करेंगे, bank account debit Discount charges account debit to bills receivable, क्योंकि बिल तो चला गया तो उसे हम क्रेडिट कर देंगे। अब बैंक से आप देखिए क्वेश्चन में दिया है ना नौ सौ नब्बे रुपये, तो नौ सौ नब्बे रुपये बैंक ने दिए, दस रुपये उसका चार्ज रख लिया और एक हज़ार का बिल रिसीवेबल था। और यहाँ पर लिख देंगे being bill discounted from bank. अब ड्रॉर की बुक की एंट्री एंड हो गई। क्यों? क्योंकि उसको तो पैसा मिल गया ना, उसको जो तीन महीने बाद पैसा मिलने वाला था वो अभी ले लिया उसने बैंक से, चाहे उसे दस रुपए कम मिला हो। अब लेकिन जब मैच्योरिटी डेट आई तब जो ड्रॉई था इसको पेमेंट करना पड़ा। किसको पेमेंट करना पड़ा? बैंक को पेमेंट करना पड़ा। तो यहां पर क्या एंट्री होगी? Bill payable account debit to bank. Date क्या आएगी? फर्स्ट जनवरी से first February, first March and first April, उसमें थ्री डेज हम किसके ऐड कर देंगे? ग्रेस के ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर डेट क्या आएगी? फोर्थ अप्रैल, क्योंकि उसने पेड तो भैया मैच्योरिटी वाले डेट पे ही किया है ना, और एक हज़ार रुपये किया है, और किसको किया है? बैंक को किया है। बैंक को तो पूरे हज़ार रुपए ही मिलेंगे, उसको नौ सौ नब्बे रुपये क्यों मिलेंगे? नुकसान तो किसका हो गया? ड्रॉअर का हो गया, लेकिन उसको पैसा जल्दी भी तो मिल गया ना। तो यहाँ पर एक हज़ार रुपये लिखेंगे और जिसे यहाँ पर क्या लिखेंगे? Payment made on due date. ठीक है, आप यहाँ पर नीचे नरेशन में कुछ भी लिख सकते हैं। कुछ भी से मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ भी लिखा है, जो क्वेश्चन से रिलेटेड है उसे आप अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर डिस्काउंटेड वाला क्वेश्चन किया है। अब क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। On first January 2021 X sold goods of 20,000 to Y and draw a bill on Y at 3 month for the amount. Y accepted the bill. The bill is met on maturity. Pass the necessary general entries on the books of X and Y. If X discounted the bill 12% per annum from the bank on 4th of January. देखिए बच्चों, यहाँ पर भी सबसे पहले क्या हुआ? X ने Y को सामान सेल किया। तो सबसे पहली एंट्री क्या होगी बच्चों? Y's account debit to sales account. कौन सी डेट को? फर्स्ट जनवरी को। कितने का? 20,000 का सामान बेचा। अब उसी तरह से जो ड्रॉई है उसने सामान खरीदा है, तो वो क्या एंट्री करेगा? परचेज अकाउंट डेबिट, और किससे खरीदा है? To x account. ये भी कब हुआ है? फर्स्ट जनवरी को, 20,000 का।
ठीक है, नरेशन बच्चों अब आप लिखिएगा। अब सेकंड एंट्री क्या होगी, जो बिल है वो बिल ड्रॉन किया गया किसके द्वारा, सेलर के द्वारा। किसके लिए, बायर के लिए। बायर ने एग्री करते हुए उसे किसे दे दिया वापस, सेलर को। तो क्या हुआ, bill receivable account debit to Y's account. कितने का हो गया, बीस हजार का बच्चों। ठीक है ना, ये भी अभी फर्स्ट जनवरी ही होगी। अब इसने भी तो बिल्स पेबल किया ना, तो इसके क्या एंट्री होगी, X account debit to bills payable account. ठीक है, डेट डाल दीजिए फर्स्ट जनवरी। क्या डे, कितना अमाउंट आएगा, बीस हजार। ठीक है, अब क्या हुआ है, वो फोर्थ ऑफ जनवरी को बैंक के पास गया और बैंक से बोला कि मेरे पास अभी ये bill of exchange है और पैसों की ज़रूरत मुझे अभी पड़ गई, लेकिन ये तीन मंथ बाद मुझे ये बायर पैसा देगा, तो आप ये bill of exchange रख लो और आप मुझे पैसा दे दो। तो बैंक बड़ी खुशी खुशी तैयार हो गया, लेकिन उसने ये बोला कि हम हमारे कुछ डिस्काउंटेड चार्ज काट लेंगे और आपको थोड़ा कम पैसा देंगे। लेकिन उस समय ज़रूरत थी उसको, किसको, सेलर को पैसे की। तो उसने कहा ठीक है, तो वो मान गया। तो बैंक ने क्या किया, उसको पैसा दे दिया। तो क्या करेंगे हम, पैसा किससे मिला, bank account debit discount charge account debit to bill receivable. Bill चला गया। अब कितना डिस्काउंट चार्ज लग रखा उसने, बीस हजार रुपए का बिल था। ठीक है, बीस हजार का बिल था, उस पर ट्वेल्व परसेंट, लेकिन थ्री मंथ का, क्योंकि थ्री मंथ का बिल ड्रॉन हुआ था ना, और थ्री मंथ के पहले ही उसको पैसा चाहिए लगा, तो बैंक ने क्या किया, थ्री मंथ के चार्जेस काट लिए, तो कितना आएगा, छः सौ। तो यहाँ पर छः सौ डिस्काउंट चार्ज लिखेंगे। बिल बीस हज़ार का है, बीस हज़ार में से छः सौ माइनस करेंगे उन्नीस चार सौ आएगा, और यहाँ पे डेट आएगी फोर्थ ऑफ जनवरी, क्योंकि ये सब चीज़ें कौन सी तारीख को हुई हैं, फोर्थ ऑफ जनवरी को हुई हैं। अब जब मैच्योरिटी डेट आई, कब आई maturity date, fourth of April, क्योंकि फर्स्ट जनवरी से थ्री मंथ फर्स्ट अप्रैल और थ्री डेज मैच्योरिटी के। तो जब मैच्योरिटी डेट आई तो क्या हुआ, उसने बिल्स पेबल कर दिया, तो बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट, और किसको करा, बैंक को करा। ड्रॉअर से तो उसे कोई मतलब ही नहीं है, बैंक जो बिल है वो बैंक के पास है, टू बिल्स अकाउंट, और कितना कर दिया, बीस हज़ार। उसे तो पूरा बीस हज़ार ही करना पड़ेगा ना बैंक को। तो यहाँ पर यदि इसी तरह से कोई परसेंट दिया होता है तो आपको जितने मंथ पे परसेंट लगाना है वो देखना पड़ेगा आपको कि थ्री मंथ का लिया है और वो उसने बैंक जाकर कब डिस्काउंटेड करा है, तो उतने टाइम का आपको क्या लगाना है, डिस्काउंट चार्ज लगाना है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
A sale goods of 10,000 on 1st March 2021 to B on credit. B accepted a bill of same date for the amount payable 3 month after date or discounts the bill at 6% per annum from the bank on 4th April. On maturity, the bill made by B pass the necessary general entries. देखिए बच्चों, ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिएगा, थोड़ा सा घुमाने वाला है। क्यों है? क्योंकि पहले दो क्वेश्चन तो उन्होंने इजी से दे दिए डिस्काउंट के, लेकिन इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि फर्स्ट मार्च को बिल ड्रॉ हुआ, कितने का? दस हज़ार का। किसने किया? ए ने किया बी के लिए, ठीक है, क्योंकि उसने सामान उधार खरीदा तो बिल तो ड्रॉ होना ही है। उसके बाद एक मार्च पर किया उसने थ्री मंथ के लिए, मतलब मार्च, अप्रैल, मई, जून, जून में वो बिल का पैसा मिलना था, लेकिन उसको ज़रूरत पड़ गई अप्रैल में ही, ठीक है। तो वो कहाँ गया? एक महीने बाद, ठीक है, क्योंकि बिल कब का है? फर्स्ट मार्च का है। फोर्थ ऑफ अप्रैल को वो बैंक गया और बैंक से बोला कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, मेरे पास ये बिल है और मुझे तीन महीने बाद इस बिल का पैसा मिलेगा, तो ये बिल आप रख लीजिए और मुझे आप पैसे दे दीजिए। तो क्या करेगा बैंक? अपने डिस्काउंट चार्ज काटेगा। लेकिन सबसे पहले तो कौन सी एंट्री होती है जब हम कोई सामान बेचते हैं तो ड्रॉअर अपनी बुक्स में बेचने की एंट्री करता है और जो ड्रॉई है वो खरीदने की एंट्री करता है। तो करिए, ये तो अभी तक आपको आई गई होगी, जब भी कोई चीज़ आप खरीदते हैं, कौन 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 दिया हुआ है इसमें? ए एंड बी। तो ड्रॉअर कौन है बच्चों? ए, और ड्रॉई कौन है? बी। तो यहाँ पर क्या करेंगे? B's account debit to sales account, ठीक है। सबसे पहले तो क्या देखेंगे? डेट देखेंगे, first March 2021, first March कितने का बिल? दस हजार का। ये किसकी बुक्स में हो गई? ड्रॉअर की बुक में। अब इसने सामान खरीदा है तो इसके में क्या होगी? परचेज अकाउंट डेबिट, और किससे खरीदा है? ए से, to A's account 2021 first March, दस हजार का। ये तो खरीदने और बेचने की एंट्री हो गई। अब क्या हुआ? बिल बनाया गया, बिल को इसने एक्सेप्ट किया और इसको दे दिया, तो इसके रिसीव कर दिया, तो क्या होगा बच्चों? Bill receivable account debit to B's account. कौन सी डेट आएगी? फर्स्ट मार्च ही आएगी, डेट थोड़ी चेंज हो जाएगी, डेट सेम ही रहेगी। और इसी तरह से इसने क्या किया? बिल दिया, तो इसके में क्या हो जाएगा? किसको दिया? A's account debit to bills payable account, कितना? दस हजार। ये एंट्री सेम एंट्री है जैसी पहले होती थी। अब क्या हुआ, उसने फोर्थ ऑफ अप्रैल को, फर्स्ट मार्च को बिल बनाया और फोर्थ ऑफ अप्रैल को उसको ज़रूरत हो गई, तो यहाँ पर फोर्थ ऑफ अप्रैल को वो बैंक गया है, तो fourth April bank account debit Discount charge account debit amount, discount amount, discount amount नहीं, डिस्काउंट चार्जेस लिख लीजिए बच्चों, discount charges account debit to bill receivable. ठीक है, अब क्या हुआ, बिल कितने का था, दस हजार का था। मार्च में बिल बना, गया कब वो बैंक के पास, अप्रैल में। तो अप्रैल, मई और जून, टू मंथ, टू मंथ अभी बचे हैं बिल को मैच्योर होने में। तो बैंक क्या करेगा, दस हजार पे कितना परसेंट दिया हुआ है देखिए, सिक्स परसेंट दो महीने के लिए लगाएगा। ठीक है ना, तो कितने चार्ज हुए उसका, सौ रुपये। आप करके देखिए। और दस हज़ार में से जब हंड्रेड को माइनस करेंगे तो नौ हज़ार नौ सौ। क्लियर हो गई बात। अब आ गई मैच्योरिटी डेट, तो क्या करेगा वो, बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट कौन, ड्रॉई टू किसको दे देगा पैसे, बैंक को देगा ना, क्योंकि जब मैच्योरिटी डेट आएगी तो बैंक के पास तो पहले से ही बिल है। तो ये यहाँ पे ये एंट्री करेंगे कितने की, दस हज़ार की। अब यहाँ पर डेट कौन सी आएगी बच्चों, मैच्योरिटी डेट। मैच्योरिटी डेट कौन सी है, फोर्थ ऑफ जून। समझ में आ गई ना कैसे निकली मैच्योरिटी डेट, फर्स्ट मार्च से थ्री मंथ, तो कितने हो गए, फर्स्ट जून, और उसमें थ्री डेज के ग्रेस के कर देंगे हम एंड, तो कितना आ जाएगा, फोर जून। अभी तक तो आ गई ना आपको डेज निकालने, मैच्योरिटी डेट निकालनी। तो ठीक है बच्चों, इस तरह से यहाँ पे एंट्री होगी। नरेशन आप लिखिएगा, टाइम लग जाता है नरेशन लिखने में। ठीक है, तो आज यहाँ पर हमने ये तीन क्वेश्चन करे। अब जल्दी जल्दी मैं ये चैप्टर कवर कराऊंगी क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जिनके एग्जाम्स ऑलमोस्ट आने वाले हैं या आ गए हैं, तो उनके लिए मैं ये चाहती हूँ कि इस मंथ में ये चैप्टर मैं कवर करवा दूँ। आज यहाँ पर हमने थ्री क्वेश्चन करे, अब अगले नेक्स्ट क्वेश्चन मैं अपने अगले वीडियो में लेकर आऊँगी। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.